रियल्मी ने अपने नार्जो सेरीज का एक और नया फोन लांज कर देया, रियल्मी नार्जो सिवेंटी एक्स, ये एक बजट फोन होने वाला है, एराउंड आप समझ लो की 12 से 15 जार के अप्रॉक्स में इसकी प्राइसिंग राइने वाली है, और इस फोन को हम लगबाग एक अपते से यूज कर रहे हैं, और फोन इस डबबे में नहीं, आक्चिली में मेरे पॉकेट में है, और इस फोन को हमने काफी अच्छे तरिके से टिस्ट कर रहा है, और वो सारी चीज़े हम आपको ट्राइ करें के बताने की, वो भी बहुत ही कम टायम में, आज कर ज्यादा टायम में लोगों के पास होता नहीं, तो हम भी ट्राइ करते हैं, तो हम वो चीज़े बता हैं, जो आपको जानना बहुत जरूरी है, अमने घर के अदर अंधर उन्वोकसिंग करी हैं, जंगलों में अन्वाक्सिंग करी है और आज हम अन्वाक्सिंग करने वाले अपने चछत पे डबा पहले से खुला हुआ था, that's why में को काटना नहीं पारा जैसे कि मैंने बताए कि हम इस फोन को लगबग एक अपते से यूज कर रहे हैं तो यहां पर आपको मिल जाएगा यह एक ब्लू कलर का डबा जिस पर लिखा हुआ है फ्री 6 मांथ एक्स्टेंडड वारंटी तो यह मैं पहली बार देख रहा हूँ इसके अंदर क्या है वो तो हम बात में बात करेंगे यहां पर हमारे पास है यह फोन जो आइस ब्लू कलर में है और काफी खुबसूरत सा दिख रहा है 45 वार्ट का सुपर वोग चार्जर है और यह एक नॉर्मल यूस्पी टू टाइप सी केबल है इस सेग्मेंट पर यह सबसे फास्ट चार्जिंग फोन होने वाला है इसमें आपको मिलेगा यूजर गाइड जो आप पढ़ने वाले हो नहीं एक ट्रांस्पारेंट बैक कबर मिल जाएगा और एक सीम इजेक्टर टूल है इसके डिजाइन के बाद करें तो जैसे गर्मी हमारा पीछा नहीं चोड़ रही है इस बार वैसे रियल में भी इस कैमरे के रिंग डिजाइन के पीछे पूरी पड़ी होगी है लेकिन थोड़ा बहुत ये ग्लोशी टाइप का फील देता है Wert है लेकिन थोड़ा सा Gliausi टाइप basically इसपे fingerprint बैसे ना के बरावर ही याएंगे इस फोन में fingerprint side-mounted है मतलब इसका प्लिक करोगे और आपका फोन separate के वित on और दूसरा है headphone jack, यानि कभी भी आपको गाने वाने सुनने हो मस, तो इसमें आप earphone लगा के मस गाने वाने enjoy कर सकते हूँ, आपको एक Bluetooth earphone या फिर Type-C to 3.5mm jack वाइडप्टर लेके घूमना नहीं परेगा हमने design के बारे में लगबग सारी बाते कर ली है, अब उस चीज के बारे में बात करते हैं जिससे आप दिन पर देखते हो, phone का display इस phone में आपको 6.72 इंच का FHD plus display मिलता है, bezels भी इस phone के काफी कम है, तो videos वगएरा देखोगे, उसमें भी काफी मजाएगा 120Hz refresh rate है, तो Instagram पे real scroll करो, या फिर YouTube पे shots वगएरा, phone का display काफी smooth feel होता है, YouTube videos maximum 1440p, 60fps में देख सकते हो, और हाँ, इसका maximum brightness भी काफी जादा bright, अगर धूप में भी ये phone use करोगे, फिर भी कोई में दिकत नहीं आती है, सारे text वगएरा आराम से visible रहते हैं, इतना कुछ बताने क अब लग रहा है कि आपको कामरे के बारे में बता ही देना चाहिए, तो इस phone में आपको पीछे के side ring design बाला camera module मिलता है, जो की दिखने में काफी कॉफूरत है, और camera के मामले में इसमें आपको 50MP का main camera मिलेगा, और 2MP का secondary camera, इस phone के camera से आपको ये photo samples देख सकते हो, आप photos नहीं है, और एक और शीज़ आप देखो के portrait mode में अगर आप फोटो अगर लेते हो, तो बालों के side में एस detection में थोड़ा बहुत प्रॉब्लम आ जाता है, लेकिन जहां भी lighting एकदम perfect, वहां पर ये price के साब से एकदम decent photos निकाल के देता है, इस phone का front camera 8MP है, हमने daylight में indoor, outdoor हर त प्राइशर करा है, और pricing के साब से काफी decent से selfies ये निकाल के देता है, ये phone Mediatek Dimensity 6100 Plus प्रोसेसर के साथ आता है, यानि ये phone 5G supported है, हमने इसमें Android score test करा और इसका Android score 4 लाग के अबब आया है, जो कि price के साब से एक अच्छा score है, और इस phone में CPU throttling भी जादा देखने को नहीं मिल हमने इस phone में BGM install करा है, HD पे max frame rate पे आप आराम से इसमें gaming कर सकते हो, और थोड़ा बहुत वाम होता है, जो कि हर फोन होता है, और भी यार गर्मी भी बहुत जाता है, तो इतना तो हो ही सकता है, वो हुआ, बट ज़्यादा heat वगरे का issue कुछ भी नहीं आया, अगर आप एक तो ये phone 5000 mAh की battery के साथ आता है, 45W की Superbook Charging है, जो इस segment में सबसे fastest charging phone ये बन जाता है, और इस phone को 0-50% चार्ज करने में आपको सिर्फ और से 25 मिनट लगेंगे, यानि आपको अपने phone को चार्ज करने के लिए ज्यादा दर वेटने करना परेगा, फटा फोन लगाओ, बातरू ज्यादा खास features है, पहला आ जाता है mini capsule, जो मैटो पर आपने कुछ order करा या आपने अपने phone को चार्ज में लगाया, चार्ज से निकाला किसी का call आ रहा है, तो वो चीज़े mini capsule में जैसा iPhone का dynamic island होता है, बिल्कुल उसी तरह के से आपको अपने phone में देखेगा, काफी खुब काफी काम आ सकता है, आप अपने हाथों का बस ऐसे ऐसे करो, आपका phone आपकी हाथों से दूर से ही control हो जाएगा, यह feature realme के एक दो और phone में आ चुका है, और यह इसमें भी आ चुका है, तो हमने इसको टेस्ट करा है, हमें तो इसमें काफी मज़ा है, आप भी खरीदना तो बताना आपको कैसा लगा, इसके लिए अब conclusion पर आते हैं कि यह phone आखिर किन के लिए, तो अगर आपको अपने ममी बापा को यह phone gift करना है, या फिर आपके भाई बहन, school या colleges में कहें, या फिर आपको अपना first phone करना है, आपका phone का ज्यादा uses नहीं है, मतलब एक normal use है आपका फोन का, तो आप इस phone को आराम से consider कर सकते हो, normal अगर gaming अगर अभी करोगे, तो फिर भी कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, फोन पगर यूज करो एक तम धरले सी उज करो यार, 5000 बैटरी है, फड़ा बट चार्ज हो जाएगा, इतने सारी चीजे है, तो उस समय कोई भी दिकत, normal usage में कोई भी दिकत नहीं आएगी, लेकिन अगर आप heavy usage का सोच रहे हो, तो भाई, ये एक budget phone है, नहीं ये gaming phone है, नहीं ये camera phone है, तो ज्यादा expectation इससे करना अच्छी बात नहीं है, तो चलो, इस वाले वीडियो में इतना ही, आपको इस phone के बारे में क्या लगता है, नीचे कमेरे से बताओ, और ऐसे वीडियोज के लिए सब्सक्राइब,